साथियों नमस्कार, हमेशा की तरह एक नया SwitchWord लेकर फिर आपके सामने हाजिर हूँ। आज मैं आपको बता रही हूँ SwitchWord TINY के बारे में। टाइनी SwitchWord को हम कब इस्तेमाल कर सकते हैं और कौन कौन सी लाइफ की सिचुएशंस में हम उसको यूज करेंगे। SwitchWord एक ही होता है लेकिन उसके बहुत सारे यूज हो सकते हैं, हम बहुत सारी सिचुएशंस में एक ही वर्ड को यूज कर सकते हैं। तो आज मैं आपको टाइनी के लिए चार सिचुएशंस बताऊंगी जिसमें कि आप उसको इस्तेमाल कर पाएंगे। इस्तेमाल करने का तरीका वही होता है, आपको मन में चैंट करना है। इसमें जो सबसे खास चीज होती है वो होता है इंटेंशन। आपने किस इंटेंशन के लिए यूज किया उसी इंटेंशन, उसी तरह का आपको रिजल्ट मिलने लगेगा। अब जैसे इसके चार यूजेस हैं टाइनी के, पर आप कौन सा यूज करना चाहते हैं, आपका इंटेंशन क्या है, उसी आधार पे उसका रिजल्ट तय होता है। तो पहला यूज जो टाइनी SwitchWord का आप कर सकते हैं वो करेंगे किसी भी व्यक्ति को पोलाइट बनाने के लिए। अगर आपकी फैमिली में कोई ऐसा व्यक्ति है जो बहुत रूड है, जिसका नेचर बहुत रूड है, सख्त है, किसी से प्यार से बात ही नहीं करता, बहुत खराब नेचर है, अगर किसी का बहुत गुस्सैल टाइप का कोई अगर व्यक्ति है, बात बात में एकदम तुनक मिजाज जिसको बोलते हैं, गुस्सा हो जाना, चिढ़ जाना, अगर कोई इस तरह का व्यक्ति है तो उसके नेचर को ठीक करने के लिए या तो वो खुद भी व्यक्ति चाहे तो SwitchWord को चैंट कर सकता है, या फिर proxy chanting जिसको हम बोलते हैं, तो उसके लिए उसके फैमिली मेंबर्स भी कर सकते हैं। आप लोग बहुत सवाल ये वाला कमेंट सेक्शन में पूछते हैं कि क्या हम किसी और के लिए कर सकते हैं। यकीनन आप दूसरों के लिए कर सकते हैं, सिर्फ आपको इंटेंशन को ध्यान रखना है कि आपका इंटेंशन कैसा है। अगर आपका इंटेंशन शुरू में ही आपको बोल देना है कि ये जो SwitchWord है ये आप इस मेंबर के लिए कर रहे हैं, तो आप आराम से कर सकते हैं, रिजल्ट उसी को मिलेगा। तो ये हो गया पोलाइटनेस के लिए, अगर किसी व्यक्ति में आपको पोलाइटनेस लानी है तो। दूसरा जो सिचुएशन होती है जिसमें कि आप इस वर्ड को, टाइनी वर्ड को यूज कर सकते हैं, वो होता है किसी व्यक्ति में काइंडनेस लाने के लिए, प्रेम की भावना जगाने के लिए, दयालुता की भावना जगाने के लिए। मतलब किसी का हृदय इतना कठोर है कि पसीजता ही नहीं है किसी भी चीज में, किसी व्यक्ति को दुखी देखकर, बीमार देखकर भी अगर किसी का मन नहीं पसीजता है, कोई व्यक्ति ऐसा है जिसका नेचर बहुत सख्त है, आप उसको बहुत प्यार से समझा रहे हैं, हर चीज समझा रहे हैं, सब कुछ बता रहे हैं, लेकिन वो इतने कठोर मन का है जो सुन ही नहीं रहा, पसीजता ही नहीं है उसका मन अगर किसी चीज के लिए, तब भी आप यूज कर सकते हैं टाइनी SwitchWord को। तो टाइनी इसमें भी आप यूज कर सकते हैं, यानी किसी व्यक्ति के अंदर प्रेम, दया, करुणा की भावना अगर आपको लानी हो, पैदा करनी हो, तब भी आप उसके लिए टाइनी SwitchWord को चैंट कर सकते हैं।
तीसरी चीज, अगर कोई व्यक्ति गुस्सा बहुत करता है, एंगर के लिए भी एंगर के लिए भी आप उस व्यक्ति के लिए टाइनी SwitchWord को यूज कर सकते हैं। उस व्यक्ति को थोड़ा सा विनम्र बनाने के लिए भी, कर्टियस बनाने के लिए भी आप इस वर्ड को इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई व्यक्ति बड़ों, जैसे बच्चे हैं मान लीजिए, टीनेजर्स बच्चे हैं, पेरेंट्स का कोई रिस्पेक्ट नहीं करते, या फिर और भी कोई ऐसा व्यक्ति है जो बहुत बेकार तरीके से बात करता है, बड़ों की कोई इज्जत नहीं करता, तो ऐसे लोगों के लिए भी आप इस वर्ड को, टाइनी SwitchWord को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैंने आपको तीन सिचुएशन बताई हैं, पर तीन ये तो मोटी मोटी सिचुएशंस हैं। आप अपने लाइफ की बहुत सारी सिचुएशन जो इससे मिलती जुलती हों उसमें भी टाइनी वर्ड को यूज कर सकते हैं। देखिए, SwitchWord में कभी भी ये नहीं होता कि बहुत लेंदी आपने कोई स्विच फ्रेज बनाया हो दो चार वर्ड्स को मिलाकर तभी आपको रिजल्ट मिलेगा, ऐसा नहीं है। एक सिंगल वर्ड भी उतना ही इफेक्टिव होता है और उतना ही अच्छा रिजल्ट देता है, बल्कि छोटा वर्ड और ज़्यादा अच्छा है क्योंकि आप उसका रिपीटेशन बहुत बार कर पाते हैं। तो ये हो गए टाइनी के कुछ यूजेस। एक और जो इसका खास यूज होता है वो होता है रिड्यूस करना। अब क्या चीज़ को आप रिड्यूस कर सकते हैं? किसी बीमारी को भी रिड्यूस कर सकते हैं। अगर आपको चेहरे पे पिंपल्स हो रहे हैं उसका साइज रिड्यूस करने के लिए कर सकते हैं। और एक बहुत ही खास चीज़ जो कि पाइल्स की प्रॉब्लम में हम इसको यूज़ कर सकते हैं, जब भी आपको हो आप टाइनी SwitchWord को चैंट कर सकते हैं ताकि श्रिंक हो, साइज श्रिंक हो जाए। तो यानी कोई भी ऐसी आपको बीमारी हो रही हो, कोई सिस्ट हो रहा हो, उसमें भी आप इस SwitchWord को इस्तेमाल करेंगे कि वो श्रिंक होके छोटी हो जाए, कम हो जाए, ख़त्म हो जाए। तो ये हर चीज़ में आप यूज़ कर पाएंगे जब भी आप किसी चीज़ को डिक्रीज करना चाहते हैं, किसी भी चीज़ का इफेक्ट अगर आप चाहते हैं कम हो जाए, अगर किसी का ब्लड प्रेशर भी हाई होता है तो वहां पर भी आप टाइनी SwitchWord को यूज कर सकते हैं। क्यों? ताकि एडजस्ट थोड़ा सा टाइनी यानी डिक्रीज करने के लिए। तो कोई भी चीज़ को डिक्रीज करना है तो आप टाइनी वर्ड को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये है SwitchWord टाइनी, जिसके हम तीन चार यूजेस मैंने आपको बताए हैं मोटे मोटे तौर पे। और इससे मिलते जुलते अगर कोई सिचुएशन है तो उसमें भी आप यूज कर सकते हैं इसको। अगर आपको लगता है कि इस ये मैच कर रहा है तो आप उसमें भी चैंट कर सकते हैं। और उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। इस वर्ड को आप भी इस्तेमाल करेंगे और बेनिफिट्स भी पाएंगे। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, नमस्ते।